प्राइपूर राजधानी की कोटवाली थाना के सदर बजार से जुवेलरी दुकान में हुए नगदी लाघ tut रूपि की चोड़ी का बड़ा खुलासा हो गया है जिहाँ जुवेलरी दुकान में चोड़ी करने वाला कोई और नहीं बलकि दुकान का ही करमचारी निकला उसने अपने साथियों के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया था अब तीनों आरोपी पुलिस की गिरफ्ट में है आरोपीयों के पास से पुलिस ने नगत 3,24,000 रुपे बरामत किये है जानकारी के मताविक सदर बजार शांती विजे मार्केट से ज्वेलरी दुकान में 31 जुलाई की रात नकली चावी बना कर तीजोरी से लाको रुपे नगदी पर हाथ साफ कर दिया था इस पूरे घटना का मास्टर माइंड दुकान में काम करने वाला आरोपी गनेश शंकर वर्मा है जीहाँ आरोपी गनेश शंकर वर्मा ने अपने अन्य दो साथियों विरेंदर अरहीवर और प्रदीप अहिर्वार के साथ मिलकर चोड़ी की योजना बनाई थी दुकान में काम करने के दुरान ताला और तीजोरी के डूब्लिकेट चाबी बनवा लिया था आरोपी गनेश शंकर वर्मा एक साल पहले भी तीजोरी का ताला खोल कर पांच लाग रुपे की नगदी को चुरा लिया था इसकी जानकारी किसी को नहीं लगी तीनो आरोपी हैं जहासी के रहने वाले गनेश शंकर वर्मा गोत्र परदेश से पकर कर पूश्टाच की गई है तो वहीं पुलिस को गुम्रा करता रहा लेकिन जब कडाई से पूश्टाच की गई तो उसने अन्य दो साथी विरेंदर अहिरवार और परदीप अहिरवार के साथ मिलकर लाखों नगदी रुपे की चोड़ी की गटना को अजाम देना स्वेकार कर लिया पुलिस की पूश्टाच में आरोपी गनेश शंकरवर्मा ने आरोपी विरेंदर अहिरवार एवं परदीप अहिरवार के चिपने के ठिकानों का पता दिया था जिस पर टीम ने दबिश देकर उन्हें गिरफतार कर लिया अब तीनों आरोपी को गिरफतार कर जेल भी जेबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फाइनस्ट बैंक्वेट अल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिं, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेयर और सब्सक्राइब करें घंडेवाद